पर्यायवाची पदानी चित्वा उत्तरत। क्या करना है आपको? पर्यायवाची पद से क्या करना है आप लोग को? चुनकर उत्तर लिखना है। ये जो है इनके पर्यायवाची शब्द लिखेंगे। गजः, नृपः, मंत्री, वृद्ध, प्रसादे। प्रसादे महल को बोला गया है, वृद्ध बूढ़ा व्यक्ति को बोला गया है, मंत्री और राजा और हाथी। तो इनके पर्यायवाची शब्द किससे? आपको इससे मिलाकर, इससे चुनकर पर्यायवाची आप लोग लिखेंगे। तो गजह क्या था? हस्ती को बोलते हैं और करी को बोलते हैं। गजह का पर्यायवाची हस्ती और करी। नृपः का पर्यायवाची क्या होगा? नृपति और भूप। नृपति और भूपः। नृपति राजा को बोला जाता है और भूपति भी राजा को भी बोला जाता है। मंत्री मंत्री किसको बोलते हैं? अमात्य। अमात्य मंत्री को बोला जाता है। अमात्य और सचिव भी मंत्री को बोलते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है अमात्य और सचिव। तो आप लोग मंत्री का पर्यायवाची शब्द अमित्य को लिखे, अमात्य को लिखेंगे और सचिव को लिखेंगे। उसके बाद वृद्ध, बूढ़ा व्यक्ति किसको बोलते हैं? स्थिवर, स्थिर को बूढ़ा व्यक्ति बोला जाता है। और हमरियम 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 किसको बोलते हैं? बूढ़ा व्यक्ति को बोलते हैं। स्थिवर बूढ़ा व्यक्ति को बोलते हैं। तो इनके पर्यायवाची शब्द मैं बता रहा हूँ आप लोग को। उसके बाद है प्रसाद, महल। प्रसाद किसको बोलते हैं? वेशम। वेशम मतलब होता है महल। और हर्यम, हर्यम मतलब होता है महल। मैंने आपको वृद्ध का वृद्ध का स्थाविर बताया और पलिता होगा, हर्यम नहीं होगा, पलितः वृद्ध का, स्थिवर और पलितः। प्रसादे का वेशम और हर्यम, ये है उनके पर्यायवाची शब्द हैं। तो मैंने आपको पर्यायवाची शब्द के बारे में बताया। अब देखते हैं फाइव नंबर में वाक्यानि घटनाक्रम अनुसार क्या करना है आपको, योजयत। योजना के अनुसार क्या करना है, घटनाक्रम को आपको समझाना है। वाक्यों को देखकर घटनाक्रम के अनुसार आपको उसमें जमाना है और अनुसार उसको लगाइएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सर्वेषु वाहनेषु एको गजः नृपस्य प्रिय आसीत्। यहाँ पर देखिए नृपः गजम ग्रामवासी समर्प्यम आद्यत नृपस्य प्रासादे यानी कि गजः अश्वाः उष्ट्रः च आसन्। नृपः स्नेहवशात् तं गजः प्रसादे एवं अरक्षत। अन्ते एकः वृद्धः गजस्य मृत्योः समाचारं नृपाय निवेदयत्। कस्मिन् देशे एकः नृपः च आसीत्। देखिए यहाँ पर कस्मिन् देशे के बारे में पहले वाक्य में पढ़े थे, तो ये, ये वन नंबर होगा।
उसके बाद देखिएगा नृपस्य प्रसादे, उनके जो महल में बहुत सारे ऊँट, बहुत सारे घोड़े और बहुत सारे हाथी रहते थे। सेकंड नंबर में इसको लिखिएगा। उसके बाद सर्वेषु वाहनेषु गजः नृपस्य प्रियासीत, सभी वाहनों में उनको एक हाथी प्रिय था। थर्ड नंबर, आप जब श्लोक को पढ़ेंगे एक बार, अनुवाद को देखिएगा तो आपको ये आसानी से समझ में जाएगा कि कैसे कैसे पहले कौन सा दूसरा है, कौन सा तीसरा है, कौन सा थर्ड है। तो उसके बाद देखिए नृपः स्नेहवशात् गजम प्रसादी एवं अरक्षत। यहाँ पर फोर्थ नंबर में लिखिएगा नृपः स्नेहवशात् असं गजादे प्रसादी अरक्षत। उसके बाद देखिएगा फाइव नंबर की बात करते हैं, नृपः गजम ग्रामवासिभ्यः समर्प्यम आदिशित, कि जो राजा था हाथी को ग्रामवासियों को क्या करता है, सौंप देता है। फाइव नंबर में इसको आप लोग लगा लीजिएगा। सिक्स नंबर में ये है जब उनको मृत्यु दंड दिया जाता है बोलते हैं। सेवेंथ नंबर में आप लोग लिखिएगा ग्रामवासी सेवन वृद्ध गजः मृतः ग्रामीणः च चिंतातुर अभवत्, कि ग्रामवासी है जो है उनकी वृद्ध जो गज है हाथी है मृत्यु हो जाने के बाद चिंता में पड़ जाते हैं। अलबन मतलब होना, चिंता होना। तो ये जो है मैंने आपको वाक्य अनुसार घटनाक्रम को जमाने के लिए घटनाक्रम के अनुसार लिखिएगा। आप लोग one two three four five और सिक्स सेवन और एट। अंत में वृद्ध गजह वस्तु की मृत्यु के समाचार का न्योता देता है। बूढ़ा जो व्यक्ति रहता है अंत में राजा के समक्ष जाता है और वृद्ध के बारे में उनको गज गजह मृत्यु के बारे में समाचार सुनाता है। मैंने आपको वाक्य के घटना के बारे में बताया, पर्यायवाची के बारे में बताया। अब देखते हैं शुद्धम विकल्पम चुनित। शुद्ध विकल्प चुनकर क्या करना है, आपको उत्तर देना है। नृपः गजस्य कया प्रसन्न आसीत, जो राजा है गजह से हाथी से कैसा प्रसन्न था। आज्ञाकार्यतः, मंथगत्याः, आकृत्याः और उच्चतयाः, उनकी आज्ञाकारिता से प्रसन्न था, उसकी आज्ञा का पालन करता था वह हाथी। सेकंड में दिया हुआ है नृपः गजम कथम प्रसादे एवं आरक्षत, कि जो राजा था हाथी को महल में कैसा रखा था, दयावसात, सेवावसात, सौंदर्यवसात और स्नेहवसात। प्यार से रखा था तो स्नेहवसात को आप लोग टिक लगाएंगे। ग्रामवासिनः कथम गजस्य सेवाम् अकुर्वन्, ग्रामवासी जो है हाथी का कैसा सेवा कर रहे थे। आलस्येन, परिश्रमेण, भयेन, कठिनेन, तो बहुत ही परिश्रम करते हुए वो लोग जो वृद्ध हाथी था उनकी सेवा कर रहे थे, तो क्या लिखेंगे, परिश्रमेण। फोर्थ नंबर देखिए, वृद्ध नृपस्य समक्षम गत्वा प्रथम किम अपृच्छत्? वृद्ध जो है राजा के समक्ष जाकर प्रथम किम अपृच्छत, क्या कहता है, क्या का उत्तर देता है? प्रश्न का उत्तरत कुशलम कारणम, तो वह उत्तर देता है हाथी के बारे में, जो मृत्यु मृत, मृत हाथी के बारे में समाचार सुनाता है उनको। फाइव नंबर देखिएगा, मृतम गजम दृष्ट्वा नृपः कीदृशीम अभवत्। जो मृत हाथी है उन्हें देखकर राजा कैसा होता है? प्रसन्न होता है, दुखी होता है, निराशा होता है, मूर्छित होता है। तो क्या होता है? दुखितः। तो आप लोगों को मैं असाइनमेंट के बारे में बताया, इससे पहले क्लासेस में उसके अनुवाद के बारे में समझाया हूँ। तो अच्छे से स्टडी कीजिएगा और यूनिट टेस्ट में अच्छे से नंबर लाइएगा। बाय बेटा।